गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं सुमन एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ YouTube channel India old age में। देखिए स्टूडेंट्स, इस, इससे पहले वाले वीडियोज़ में हमने नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में जानकारी प्राप्त की थी, तो इसी प्रकार से हम तक्षशिला विश्वविद्यालय के बारे में भी इस वीडियो में पढ़ेंगे। आगे के वीडियो में हम विक्रमशिला विश्वविद्यालय के बारे में पढ़ेंगे। और ये जो दो तीन विश्वविद्यालय हैं, ये इतिहास विषय में कोई भी एग्जाम हो जाए वो बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। एक क्वेश्चन इनमें से पक्का पूछा जाता है, ठीक है। इसलिए हमने इन वीडियोस को पढ़ाने में कोशिश की है पढ़ाने की, ठीक है। तो यदि आपने YouTube channel india olddays को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। आपको बहुत सहायता मिलेगी एग्ज़ाम की तैयारी करने में। तो चलें पढ़ते हैं तक्षशिला विश्वविद्यालय। प्राचीन इतिहास तथा संस्कृति का प्रमुख स्थल है तक्षशिला। वर्तमान पाकिस्तान के रावलपिंडी जिले में स्थित तक्षशिला प्राचीन समय में गांधार राज्य की राजधानी थी। रामायण के अनुसार भरत में भरत में अपने पुत्र दक्ष के नाम पर इस नगर की स्थापना की थी। भरत ने अपने पुत्र दक्ष के नाम पर इस नगर की स्थापना की थी। किसकी? तक्षशिला की। महाभारत से पता चलता है कि परीक्षित के पुत्र जन्मजय ने इसे जीता था तथा यही अपना प्रसिद्ध नाग यज्ञ किया था। यह विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय था। तो विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा विश्वविद्यालय है? वह है आपका तक्षशिला। और इसकी स्थापना 700 वर्ष ईसा पूर्व में की गई थी, ठीक है। तक्षशिला के इतिहास में प्रसिद्धि का कारण उसका ख्याति प्राप्त शिक्षा केंद्र होना था। यहाँ अध्ययन करने के लिए दूर दूर से विद्यार्थी आते थे, जिसमें राजा तथा सामान्य जन दोनों ही सम्मिलित थे। सबके साथ समानता का व्यवहार किया जाता था। कोशल के राजा प्रसेनजित, मगध का राजवैद्य जीवक, सुप्रसिद्ध राजनीति राजनीतिविद चाणक्य, बौद्ध विद्वान वसुबन्धु आदि ने यहाँ शिक्षा प्राप्त की थी, ठीक है। बौद्ध साहित्य से पता चलता है कि यह धनुर्विद्या तथा वैद्यक की शिक्षा के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध था। बौद्ध साहित्य के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपनी सैनिक शिक्षा यहीं से ग्रहण की थी। चाणक्य यहाँ का प्रमुख आचार्य बन गया। पश्चिमोत्तर भारत में स्थित होने के कारण तक्षशिला विदेशी आक्रमणकारियों द्वारा आक्रांत होता रहा। सिकंदर के समय यहाँ का राजा आम्भी था, जिसने स्वदेश के विरुद्ध उसकी मदद की थी।
यूनानी लेखक इस देश की समृद्धि का उल्लेख करते हैं। मौर्य काल में उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला थी। मौर्य काल के बाद यहाँ इंडो यूनानी शक तथा कुषाण राजाओं का शासन रहा। तक्षशिला पर चतुर्थ शताब्दी में गुप्त राजाओं का प्रभाव रहा। तत्पश्चात हूणों के बर्बर आक्रमण ने यहाँ की प्राचीन समृद्धि एवं सभ्यता को नष्ट कर दिया। सातवीं शताब्दी के चीनी यात्री वेनसांग के समय में यह नगर उजाड़ हो चुका था। अठारह ईस्वी में कनिंघम ने इस स्थान के खंडहरों का पता लगाया। 1912 से उन्नीस तक मार्शल ने यहाँ व्यापक पैमाने पर खुदाइयाँ करवाकर पुरातात्विक महत्व की अनेक वस्तुएँ प्राप्त की थी। तीन नगरों के अवशेष खुदाई में मिलते हैं, जिसका आधुनिक नाम भीर का टीला, सिरकप और सिरसुख हैं। ठीक है, इन तीनों स्थानों पर पुरानी बस्ती के साक्ष्य भी मिलते हैं। इस काल में मकान मिट्टी तथा पत्थर के बनाए जाते थे। मकानों की कोई निश्चित योजना नहीं मिलती। उनके बीच में आँगन और चारों ओर कमरे बने होते थे। सड़क तथा नालियों की व्यवस्था थी। इसके अतिरिक्त अनेक भवनों, विहारों तथा स्तूपों के अवशेष मिले हैं। तो हमने विहार, स्तूप, गुफा इन सब के बारे में जानकारी प्राप्त कर ली है। तो पहले वाले वीडियोस को आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। इनसे पता चलता है कि तक्षशिला बौद्ध सभ्यता का प्रमुख केंद्र रहा होगा। कुषाण युगीन सिक्के भी मिलते हैं और कुषाणों के सिक्कों के बारे में हमने पहले काफ़ी कुछ पढ़ा है, देखिएगा वीडियोस को। एक विशेष प्रकार के काले चमकीले मृद भांड यहाँ से मिलते हैं, जिन्हें एनबीपी कहा जाता है। इस प्रकार के 22 बर्तनों के टुकड़े भी यहाँ मिलते हैं, जिनका काल ईसा पूर्व 500-200 निर्धारित किया गया है। तक्षशिला से रोमन उत्पत्ति की कई प्राचीन सामग्रियाँ जैसे धातु के बर्तन, कांच के कटोरे, मनके, रत्न आदि प्राप्त होते हैं, जो भारत तथा रोम के बीच प्राचीन समय से होने वाले व्यापारिक संबंधों की सूचना देते हैं। पश्चिम के कई देशों के व्यापारी स्थल मार्ग द्वारा अपना माल लेकर तक्षशिला पहुँचते थे। तांबे तथा चांदी की आहत मुद्राएँ भी प्राप्त होती थी। तक्षशिला का दूसरा नगर सिरकप सुनियोजित ढंग से बसाया गया था। इसकी सड़कें तथा गलियों सीधी थी, जो एक दूसरे को समकोण पर काटती हुई नगर को कई खंडों में विभक्त करती थी। नगर के चारों ओर सुरक्षा भित्ति अर्थात प्राचीर का निर्माण कराया गया था, जिसमें प्रवेश द्वार, बुर्ज तथा तोरण बने हुए थे। यहाँ का प्रमुख स्तूप धर्मराजी का था, जो सिरकप टीले के दक्षिण पूर्व की ओर नगर के बाहर बनाया गया था। इसका निर्माण मूलतः अशोक के काल में हुआ था। नगर के उत्तरी प्रवेश द्वार के पास जडियार नामक मंदिर का अवशेष मिलता है। सिरकप नगर की स्थापना ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी में इंडो यूनानी शासकों द्वारा करवाई गई है।
इसके बाद कुषाण राजाओं के समय में तक्षशिला का तीसरा प्रमुख नगर सिर, सिरसुख बसाया गया। यहाँ से एक बड़े भवन का अवशेष मिला है जिसमें दो आंगन है। ज्ञात होता है कि इस नगर के चारों ओर भी प्राचीर बनाई गई थी। तक्षशिला की खुदाई में मिट्टी के बर्तन, आभूषण, सिक्के, मुहरें, मनके, मूर्तियाँ आदि प्राप्त होती हैं। मिट्टी के बर्तन कई प्रकार के हैं, जैसे काले चमकीले, लाल आदि। यूनानी मृदभांड भी मिलते हैं। माता देवी की मिट्टी की बहुसंख्यक मूर्तियां भी मिली हैं जो अब गांधार शैली से प्रभावित हैं। और गांधार शैली के बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं, मथुरा शैली के बारे में पढ़ चुके हैं। पहले वाले वीडियोस को आप ध्यान से देखिएगा। भारतीय मुद्राओं के अतिरिक्त यवन, शक, पार्थियन, कुषाण तथा ससनियन राजाओं की मुद्रा यहाँ की खुदाई से प्राप्त होती है। इनसे सूचित होता है कि तक्षशिला एक प्रमुख व्यापारिक केंद्र भी था, जहाँ कई देशों के व्यापारी स्थल मार्ग द्वारा अपना माल लेकर आते थे तथा यहाँ से उसे देश के अन्य भागों में पहुँचाया जाता था। इस प्रकार तक्षशिला प्राचीन भारत का एक प्रसिद्ध सांस्कृतिक एवं व्यापारिक स्थल था। तक्षशिला जैन धर्म का भी तीर्थ स्थल कहा गया है। पुरातन प्रबंध संग्रह में यहाँ 105 जैन स्थलों का विवरण प्राप्त होता है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने तक्षशिला विश्वविद्यालय के बारे में जानकारी प्राप्त की जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, अंत तक देखिएगा और आगे हम आपको विक्रमशिला विश्वविद्यालय के बारे में पढ़ाएंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age पे।